तो इस क्वेश्चन में क्या है, देखिए compound interest find करना है आपको। इसमें प्रिंसिपल दिया हुआ है पाँच हज़ार और टाइम कितना दिया हुआ है, दो साल का, और रेट कितना दिया हुआ है, दस परसेंट दिया हुआ है पर एनम। देखिए बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, आपको रेट कितनी दी हुई है, दो टेन परसेंट दी हुई है। देखिए इसमें दो साल का आपको क्या लगाना है, एक टाइम कितना दिया हुआ है आपको, दो साल दिया हुआ है। अब देखिए कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, आपको क्या करना है, इफेक्टिव परसेंटेज फॉर्मूला लगाना है। इफेक्टिव परसेंटेज क्या होता है, देखिए ए प्लस बी और ए बी अपॉन हंड्रेड, ठीक है ना। ये वैल्यू डिपेंड करती है क्या, इसकी वैल्यू डिपेंड करती है, अगर कोई मतलब अगर परसेंटेज के फॉर्म में देखा जाए तो अगर कम होती है वैल्यू तो माइनस लेते हैं, अगर बढ़ती है वैल्यू तो क्या होती है, प्लस लेते हैं। तो अभी बेसिकली अपन क्या ले रहे हैं, सब प्लस ही हो रहे हैं, इस वजह से सभी कभी सभी कोफिशिएंट को क्या किया, पॉजिटिव कंसीडर किया है। अब देखिए कुछ नहीं है, सबसे पहले क्या था, रेट कितनी थी, दस परसेंट थी पहले साल की, ठीक है, और दूसरे साल की भी क्या थी, दस परसेंट थी। ओके, अब प्लस कर दिया टेन और कर दिया क्या इंटू टेन, ठीक है, पहले साल की रेट दूसरे साल की रेट अपॉन क्या कर दिया, हंड्रेड कर दिया। इसको सिंपली सॉल्व किया तो कितना आ गया, तो कंबाइंड रेट कितनी आ गई, ट्वेंटी वन परसेंट क्या आ गई, कंबाइंड रेट आ गई। ओके, तो ये क्या आ गई, कंबाइंड रेट आ गई, ठीक है ना, ये आंसर नहीं है, ठीक है, कंबाइंड रेट है। अब देखिए एक चीज़ बताइए, आपसे दो साल का compound interest पूछा था, ठीक है, अब एक बताइए जो ना आपके पास पाँच हज़ार रुपये है, ठीक है ना, ये क्या है, हंड्रेड परसेंट है, क्या है ये, हंड्रेड परसेंट है। तो क्या करिए, जो फाइव थाउजेंड है उसको क्या करिए, इक्वेट हंड्रेड परसेंट करिए, कितना करिए, हंड्रेड परसेंट। और आपके पास जो कंबाइंड रेट निकली है वो कितनी निकली है, इक्कीस परसेंट निकली है। बस इसको सिंपली सॉल्व कर दीजिए। इसको जब आप सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। इसको सिंपली सॉल्व कर लीजिए, क्या आएगा, x equal to कितना हो जाएगा, फाइव थाउजेंड इंटू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन अपॉन क्या हो जाएगा, अपॉन हंड्रेड। ओके, तो जीरो से क्या होगा, जीरो कैंसिल, सब सिंपली सॉल्व कर दीजिए तो क्या होगा, फाइव फाइव बन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, ठीक है, और एक जीरो, तो कितना आ गया, एक हज़ार पचास क्या आ गया इसका आंसर आ गया। ओके, तो आपका compound interest कितना आ गया, वन थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ क्या आ गया इसका compound interest आ गया इस क्वेश्चन का, ठीक है, जो क्वेश्चन ने पूछा था। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर क्या है, फर्स्ट क्या होगा इसका आंसर होगा।